दोस्तों, बात उस समय की है जब महर्षि दयानंद जी का बोलबाला हर जगह पे था। तो बनारस से कुछ पहलवान महर्षि दयानंद जी के पास पहुंचे। उस समय महर्षि दयानंद जी स्नान करके आ रहे थे। तो उन पहलवानों ने कहा कि ऋषिवर, हम आपके साथ कुश्ती करना चाहते हैं, सुना आप बहुत तगड़े ब्रह्मचारी हैं, आपके शरीर में बहुत ताकत है। तो महर्षि दयानंद जी समझ चुके थे कि ये पहलवान हैं, ये ऐसे तो मानेंगे नहीं, इन्हें कुछ ना कुछ तो उनको समझाना पड़ेगा। तो महर्षि दयानंद जी ने अपनी जो लंगोट होती है उसको निचोड़ के उन पहलवानों को दे दिया। कहा, इसमें से अगर आप एक बूंद भी पानी की निकाल देंगे तो मैं हार मान लूँगा कि आप ज़्यादा ताकतवर हैं। दोस्तों, बारी बारी उन पहलवानों ने उसको निचोड़ने का प्रयास किया, एक पानी की बूंद भी नहीं निकाल सके। फिर वापस रिसीवर ने उसको लिया और उस लंगोटी को निचोड़ दिया, तो उसमें से पानी की बूंदें निकाली। तो उन पहलवानों ने इस चीज़ को देखकर उनका जो घमंड था वो चूर चूर हो गया। उन्होंने उसे पूछा, रिसीवर से पूछा कि इसका क्या कारण है कि ये ताकत हमारे पास क्यों नहीं है, हम भी प्रैक्टिस करते हैं। तो महर्षि दयानंद जी ने कहा था कि आप ब्रह्मचर्य को और अच्छे से अपनाएं और अच्छे से जानें, ब्रह्मचर्य में ही ये सब ताकत है। तो दोस्तों, ब्रह्मचर्य वास्तव में हमारे लिए, शरीर के लिए, हमारे जीवन के लिए बहुत ही अहम विषय है, तो इसको हमें जीना चाहिए। ब्रह्मचर्य का पालन करने से हमारे शरीर के साथ साथ हमारे मन का विकास होता है। दोस्तों, ये आज का विषय आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें और आप बताइए कि आप भी ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, कितने दिन से आप ब्रह्मचर्य पालन कर रहे हैं, इस बारे में आप अपनी राय ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।